आज आज़ादी के मौके पर मैं आपसे सिर्फ एक सवाल करना चाहता हूँ, और सवाल सिर्फ इतना है कि देश को आज़ाद कराने वाले सबसे बड़े हीरो का नाम क्या है, सबसे बड़े नायक का नाम क्या है। जब भी हमसे ये सवाल किया जाता है कि देश को किसने आज़ाद कराया, तो अधिकतर केसेज में हमारे मुंह से निकलता है गांधी जी। ऐसा इसलिए है क्योंकि हमारे सबकॉन्शियस माइंड में ये बात घर करके बैठी हुई है, और उसका कारण ये है कि बचपन से हमें यही सिखाया गया है, यही बताया गया है, यही पढ़ाया गया है और यही सुनाया गया है। हमें यही सुनाया जाता है कि दे दी हमें आज़ादी बिना खड़ग बिना ढाल, साबरमती के संत तूने कर दिया कमाल। दोस्तों, आज मैं इस मिथ को, इस अधूरे सच को तोड़ने की एक छोटी सी कोशिश करना चाहता हूँ, और मैं चाहता हूँ कि आप इस कोशिश में मेरा साथ दें, बशर्ते आपको मेरी बात पर यकीन हो। देखिए दोस्तों, मैं गांधी जी का पूरा सम्मान करता हूँ, देश के लिए उन्होंने जो किया उसका सम्मान करता हूँ, और कई जगह ऐसी भी हैं जहाँ पर मैं उनसे असहमत हूँ और वहाँ उनका सम्मान करने का दिल नहीं होता, लेकिन वो एक अलग मुद्दा है और यहाँ मैं गांधी जी की बात नहीं करने वाला हूँ। इनफैक्ट मैं इस पॉइंट के बाद उनके बारे में कोई बात नहीं करूँगा। मैं बात करूँगा उनके बारे में जिन्हें इतिहास की किताबों में भुलाया जा रहा है। मैं बात करना चाहूँगा उनके बारे में जिन्होंने देश की आज़ादी के लिए एक अलग मशाल जलाई थी, और मैं यही मानता हूँ कि अगर उन्होंने एक बलिदान देने वाला कदम ना उठाया होता तो शायद हम आज भी अंग्रेज़ों के गुलाम होते। जी हाँ, शायद हम आज भी अंग्रेज़ों के गुलाम होते। और यहाँ मैं बात कर रहा हूँ शहीद आज़म भगत सिंह की। ये एक ऐसा नाम है जिसका सम्मान सिर्फ भारत में ही नहीं पाकिस्तान में भी होता है, और उसका कारण सिर्फ इतना है कि शहीद आज़म भगत सिंह ने हमारे देश में इनकलाब की चिंगारी को जो हवा दी थी, उससे ही देश की आज़ादी की असली मशाल जली थी और उसने ही देश को आज़ाद करवाने में एक बड़ा योगदान दिया था। लेकिन आज विडंबना यह है कि उस महान स्वतंत्रता संग्राम सेनानी को देश की कुछ किताबों में एक आतंकवादी के रूप में दिखाया जा रहा है, जबकि भगत सिंह तो वो शख्स थे जो खुद हिंसा के खिलाफ थे। वो तो बस बात करते थे आत्मरक्षा की, आत्मसम्मान की, और इस सोच को गलत ढंग देकर अंग्रेजों के साथ ही हमारे देश के कुछ नेताओं ने भी उन्हें हिंसा का हिमायती बनाकर लोगों के सामने पेश किया था, जिस पर तब तो देशवासियों ने यकीन नहीं किया। लेकिन आज देश के बच्चों को यही सिखाया जा रहा है कि भगत सिंह ने देश के लिए कुछ नहीं किया। और बात करें भगत सिंह के लड़ने के तरीके की, तो उनकी लड़ाई अंग्रेजों से नहीं, हिंदुस्तान की जनता के सोए हुए आत्मसम्मान से थी, और उसी आत्मसम्मान को जगाने के लिए उन्होंने खुद को गिरफ्तार करवाया ताकि वो कोर्ट में जाकर अपनी आवाज़ अखबारों तक पहुंचा सकें। उसी आत्मसम्मान को जगाने के लिए उन्होंने कोर्ट के जरिए अपनी आवाज़ को देश की आवाम तक पहुंचाया और देश में इनकलाब की जो लहर चलाई थी उससे ही पूरा देश आज़ादी की मांग करने लगा। और ध्यान दीजिए दोस्तों, शहीद आजम भगत सिंह ने यह सब किया था सिर्फ और सिर्फ अपनी बुलंद आवाज़ के दम पर, अपनी सोच के दम पर, अपने जुनून के दम पर, अपने जज्बे के दम पर। उन्होंने इस इनकलाब को लाने के लिए, आज़ादी की इस मशाल को जलाने के लिए किसी की जान नहीं ली थी। हाँ, कुछ गोलियां जरूर चलाई थी, कुछ बम जरूर फोड़े थे, लेकिन वो जरूरी था क्योंकि नक्कार खाने में तूती की आवाज़ कोई नहीं सुनता। वहाँ अपनी आवाज़ पर ध्यान खींचने के लिए एक शोर की ज़रूरत होती है और उसी लिए उन्होंने थोड़ा सा शोर किया था, लेकिन उसे हिंसा नहीं कहा जा सकता क्योंकि उन्होंने ना ही संसद में बम फोड़कर किसी की जान ली थी और ना ही किसी के ऊपर गोली चलाई थी। उन्होंने सिर्फ अपनी आवाज़ उठाई थी। और यहाँ मैं आपको ये भी बता दूं कि मानव इतिहास की दूसरी और देश की आज़ादी और सम्मान के लिए की गई सबसे लंबी भूख हड़ताल भी भगत सिंह जी ने ही करी थी, जो कि पूरे 116 दिन चली थी। और इस भूख हड़ताल ने देश के हर नागरिक के सीने में आग लगा दी थी और अंग्रेजी हुकूमत को हिंदुस्तान से लेकर लंदन तक हिला दिया था। पर विडंबना ये है कि आज देश के इस महान स्वतंत्रता संग्राम सेनानी को वो सम्मान नहीं दिया जा रहा जिसके वो हकदार हैं। आज देश के बच्चों को सिखाया जा रहा है कि भगत सिंह फ्रीडम फाइटर थे ही नहीं, क्रांतिकारी सेनानी भी नहीं थे, बल्कि उनके नाम के आगे कुछ ऐसे शब्द लगाए जा रहे हैं जिसे भगत सिंह के नाम के साथ जोड़ना भी मुझे पाप लगता है। और सबसे बड़ी विडंबना यह है कि हम इसका विरोध भी नहीं करते, ना ही अपने बच्चों को, अपने छोटों को, अपनी आने वाली पीढ़ी को ये बताते हैं, समझाते हैं कि देश के सबसे बड़े हीरो का नाम भगत सिंह है, शहीद आजम भगत सिंह। दोस्तों, मेरी इतनी औकात नहीं है कि मैं भगत सिंह की महानता के बारे में कुछ कह सकूं। ऐसा करने की कोशिश करना ही ऐसा होगा जैसे सूरज को दिए की रोशनी दिखाना, तो मैं उनके बारे में कोई बात नहीं कह पाऊँगा। लेकिन मैं आपको यहाँ सिर्फ यही कहूँगा कि आप अपने बच्चों को, अपने छोटों को, अपनी आने वाली पीढ़ियों को भगत सिंह की महानता के बारे में ज़रूर बताइएगा, ताकि हमारी अगली पीढ़ी आज़ादी के दीवाने को भूल ना जाए, आज़ादी के सच्चे हीरो को उसका वो सम्मान दे सके जिसके वो हकदार हैं। इससे ज़्यादा तो हम उनके लिए कुछ कर नहीं सकते, लेकिन इतना तो कर ही सकते हैं। और जैसा मैंने कहा, नक्कार खाने में तूती की आवाज़ नहीं सुनी जाती, लेकिन धमाका सबको सुनाई देता है और ये धमाका हम सब मिलकर ही कर सकते हैं। तो अब आप देखिए कि आपको शहीद आजम भगत सिंह की महानता के बारे में अपने बच्चों को, अपनी आने वाली पीढ़ी को, अपने छोटों को बताना है कि नहीं बताना। और देखिए दोस्तों, मैं मेरी आठ साल की बेटी को ये बता चुका हूँ कि भगत सिंह ने देश के लिए क्या किया था। आने वाले वक्त में मैं आगे भी उन क्रांतिकारियों के बारे में, उन शहीदों के बारे में, उन महान आत्माओं के बारे में मेरे बच्चे को बताता रहूँगा। और अब इस स्वतंत्रता दिवस पर आप क्या करने वाले हैं, ये आप बताइए। और अंत में मेरे पास कहने के लिए सिर्फ दो बातें हैं। हिंदुस्तान जिंदाबाद, भगत सिंह जिंदाबाद। हिंदुस्तान जिंदाबाद, भगत सिंह जिंदाबाद।